कोरोना की वेक्सीन लगवाएंगे तो सेफ हो जाएंगे। ये तो पता है कि वेक्सीन की दो डोस लगेंगे। लेकिन आपने अगर वेक्सीन की एक ही डोस लगवाई और दूसरी नहीं लगवाई तो क्या होगा? जीन की पहली डोस बेकार हो जाएगी? ऐसे स्वास्त कर्मियों की संख्या 9,84,000 है यानी मोटा माटी 10 लाग गंगा खेटकर ने बताया कि कोरोना वैक्सीन की पहली डोस लेने के भी 12-15 दिन तक इंफेक्शन होने का खत्रा बना रहता है दूसरी डोस के भी लगवक 40 दिनों बाद ही पूरी तरह से इम्म्यूनिटी आती है अगर पहली डोस के बाद दूसरा टीका नहीं लगवाया या लगवाने में देर कर दी तो समझो हो गई गड़बर संक्रमन का खत्रा पहली की तरह हो जाएगा अब चलिए मान लिया कि दूसरी वैक्सीन छूट गई या जानबूज कर छोड़ दी तो क्या करें विज्यानिकों की माने तो अगर हफता बीट गया है तो कोई दिक्कत नहीं लगवा लीजे लेकिन तुरन गंगक हेटकर आगे बताते हैं कि लैंसेट जनरल की एक रिपोर्ट है वो रिपोर्ट कहती है कि दूसरी डोज तीन महीने के अंदर लगवा सकते हैं संभव है कि इससे लोगों में भ्रम पैदा हुआ हो सरकार को दिशा नर्देश सपस्ट कर देने चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि वैक्सीन की दूसरी डोज कब लेनी है वैसे तो नियाम 28 दिन का है यानि अगर पीम मोदी ने एक मार्च को वैक्सीन की पहली डोज ली है तो वो 28 मार्च को फिर से एम्स जाएंगे और उस दिन लेंगे वैक्सीन की दूसरी डोज आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी सिध्धान्त ने अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें देखते रहे हैं दी लल्लन टॉफ शुक्रिया अब रोज दोपहर बारा बजे लल्लन टॉफ लाएगा मैट मी शोव सिनेमा का कम्प्लीट शोव यहां संसनी नहीं सेंस होगा सोमवार बॉलिवूट किस्से फिल्म और फिल्म वालों की दिल्चस्त कहानी मंगलवार ललन टॉफ अपन्डा चौचक बैट की हेडलाइन्स बनाने वाले हीरो हिरोईन डारेक्टर के साथ बुधवार कहां गए ये लोग जो कभी स्टार थे अब लगता है कि गुम नाम है उनकी खोज खबर बुरुवार भारत टोकी प्रेस्ट ओफ रीजनल सिनेमा क्योंकि हिंदी के बाहर भी जाबड़ फिल्म में बनती है शुकरवार, स्पोटलाइट, हपते की सबसे बड़ी सिनमा न्यूस के हर एंगल पर फोकस शनिवार को होगा बर्गर, फिल्मों के महारतियों से तसली से लंबी बात, सुकून और समझ के साथ और रविवार को होगी सिने वेला, वेला यानि की पीरियट, कक्षा, क्लास, ये क्लास लेंगे ललन टॉप के सिनेमा एडिटर गजेंद्र, क्लासिक फिल्मों और सिनेमा पर इसके हर पहलू पर विस्तार से बात होगी तो रोजाना दोपहर बारा बजे देखिए ललन टॉप का मैटनी शोग